हेलो जी, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से वेलकम आपके अपने चैनल में। तो जी दिन है मंगलवार का, सुबह का टाइम हो गया। आज सुबह आठ बजे मैंने अपना व्लॉग जो है वो स्टार्ट करा है। उठ तो टाइम से ही गए थे, लेकिन व्लॉग जो है वो आज मैंने थोड़ा लेट स्टार्ट करा, क्योंकि हिमांग के पापा को भी थोड़ा सा जो है वो लेट ही जाना था। बच्चों की छुट्टी इतना कोई जल्दी थी नहीं, तो मैंने सोचा मैं आराम से अपने काम करूँगी। सुबह भाग दौड़ कभी कभी होता है ना ऐसे कि थोड़ा सा जो है भाग दौड़ की बजाय थोड़ा बहुत आराम से काम कर लें, क्योंकि काम का इतना कोई प्रेशर था नहीं। प्रेशर तभी होता है जब बच्चों को स्कूल जाना होता है, हस्बैंड को जल्दी जाना होता है, तभी उसी टाइम जो है वो काम का प्रेशर होता है। तो अभी काम का इतना कोई ख़ास प्रेशर था नहीं, तो इसलिए आठ बजे मैंने अपना व्लॉग स्टार्ट करा। उठ तो हम जल्दी ही गए थे, बातें बातें करते रहे तो आठ बज गए। और अभी जो है किचन में सबसे पहले मैं दूध के पतीले खाली करूँगी। और कमेंट आया था, दी आप कितना दूध लेते हो? तो जी दूध मैं लेती हूँ ढाई किलो, ढाई किलो लेती हूँ, भैंस का दूध होता है। क्योंकि उन्होंने कमेंट ये किया था कि आपके दूध में इसमें मलाई जो है बहुत ज़्यादा मोटी आती है, तो कितना दूध लेते हो? तो ढाई किलो दूध होता है और उसी दूध की मैं जो है मलाई को मैं जमा देती हूँ, जिससे मक्खन बनता है, उससे मैं घी बना लेती हूँ। और मुझे कभी भी जो है वो बाहर से घी खरीद खरीदने की कभी भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आप तीन किलो या चार किलो दूध लेते हो ना, तो उसमें आप डेली मान लो एक किलो दूध आपने जमा दिया है दही, और उसका आप जो है लस्सी बनाते हो, फिर उसका जो मक्खन निकलता है ना, पंद्रह बीस मिनट उसको बिलो दो और मक्खन उसका जो लस्सी निकलती है ना, तो एक तो लस्सी हो जाती है, उसमें मक्खन भी निकल जाता है, बहुत ज़बरदस्त टेस्ट जो है वो आता है। और घी का घी हो जाता है, घुटने के लिए लस्सी हो जाती है, मतलब खाने के साथ लस्सी भी जो है वो बन जाती है। और बहुत सारे लोग हमेशा जो है दोनों टाइम ही दूध लेना पसंद करते हैं, लेकिन अगर मुझे लस्सी मिल जाती है तो और भी अच्छी बात जो हो जाती है। बहुत बार क्या है मेरा, मैं जमा नहीं पाती हूँ क्योंकि दूध होता है मेरे पास एक्स्ट्रा, बच्चों के काम के चक्कर में मैं जो है वो भूल जाती हूँ। तो यहाँ पर मैं करेले लेकर आई थी, मैंने सोचा शाम को बनाऊंगी, तो दो करेले ख़राब निकले थे और उनमें से दो तीन तीन करेले ठीक थे, तो नमक डाल दिया मैंने उसकर उसके ऊपर और मैंने उसको रख दिया धूप में। और यहाँ पर दूसरी तरफ गैस पे मैंने चढ़ा के रखे हुए हैं ये बैंगन। और बैंगन भूनने का वो आता है ना ऊपर, टमाटर बैंगन वगैरह कोई भी चीज़ हमें भूननी है वो जाली सी आती है, तो वो जाली नहीं है मेरे पास और मैं लेकर आऊँगी, थोड़ा सा जो है टाइम लगेगा। तब बहुत बार उस दुकान के सामने से निकल भी जाती हूँ और ध्यान नहीं रहता, निकल जाती हूँ ऐसे ही। तो और यहाँ पर जो मुझे लगाई थी हल्की फुल्की भूख, तो मैंने सोचा अपने लिए खरबूजा ये बचा हुआ था थोड़ा सा ही, ये काट लेती हूँ और ये जो है वो खा लेती हूँ, तब तक फिर जो हमारा बैंगन भी भुनकर हो जाएगा रेडी। तो ये देखिए दोनों बैंगन बैंगन जो है वो अच्छे से भुनकर हो गए रेडी। मैंने जो इनको गैस पे रखने से पहले हल्का फुल्का ना कट लगा लिया था। कट लगा कर पता चल जाता है कि इसमें कहीं कीड़ा वीड़ा तो नहीं है, तो कीड़े नहीं थे। और बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसी कट के अंदर जो है लहसुन भर लेते हैं और हरी मिर्च भी जो है वो भर लेते हैं, हरी मिर्च का भी पेट चीरा लगा के वो भर लेते हैं। लेकिन मैं जो है ऐसा कुछ नहीं भरती हूँ, क्योंकि लहसुन वगैरह बहुत कम ज़रूरत होती है ना तब मैं डालती हूँ, अदरवाइज़ लहसुन बहुत कम डालती हूँ। और इसको मैं कूटूँगी कुंडी में, क्योंकि क्या है कि कुंडी का टेस्ट जो है एकदम अलग आता है। कोई भी चीज़ कुंडी में कूटी जाती है या सिलबट्टे में, बात एक ही होती है और उसका टेस्ट जो है वो एकदम अलग सा आता है। मिक्सी में पीसा हुआ टेस्ट वो नहीं होता जो हाथ से पीसे हुए उसमें होता है। तो एक तरफ मैंने चढ़ा दी है कढ़ाई और कढ़ाई में मैंने डाल दिया ज़ीरा। जैसे जीरा हुआ तो मैंने प्याज और टमाटर का पेस्ट बना के रखा हुआ था तो वो मैंने इसमें डाल दिया है। और मैंने जो है कुंडी में मैं थोड़ा सा वो मैंने धनिया पीस के रख, कूट के रखा हुआ था, सूखा धनिया, वो भी डाल दिया, नमक डाल दिया, हल्दी डाल दी है, ज़्यादा कुछ नहीं डाला, खाली नमक और हल्दी जो है वो मैंने इसमें ऐड करी है। और ऐसे ही जो है अपने सुबह के काम जो है, बच्चे क्या है ना खेल रहे थे और बच्चे खेलते हैं तो बीच में डिस्टर्बेंस नहीं होती है, नीचे खेल रहे थे क्योंकि दोनों बच्चों की छुट्टियाँ हो गई ना, तो सुबह सुबह उठते ही दूध वगैरह जूस कुछ नहीं लेते हैं, उठते ही मुंह धो के पानी पी के और बच्चे चले जाते हैं, फ्रेशन अप होके नीचे चले जाते हैं, क्योंकि ये तो सुबह सुबह सभी गली के बच्चे इकट्ठे हो जाते हैं तो खेलने का मौका यही होता है। फिर धूप होते ही तो शाम तक जो है वो घर से बाहर कोई भी नहीं निकलता है। यहाँ पर जो एक तरफ मेरा तड़का रेडी होता रहेगा तब तक दूसरी साइड में जो है वो आटा भी लगा लूँगी। और आटा लगाने के बाद जो है फिर मैं आराम से जो है वो रोटियाँ सेक दूँगी। अच्छा, कल के कमेंट, कल की वीडियो में बहुत सारे कमेंट आए हैं दी जो आपने बालों में ये मेहंदी लगाई इसका रिव्यू जो है, मतलब इसके कहाँ इसका पैकेट, इसकी मेहंदी का जो है वो नाम बता दो कि क्या नाम है इस मेहंदी का। और मतलब तो मैं आप लोगों को ना जिससे मैंने ये मेहंदी ली थी ना उन उनसे मैंने बात करी है, तो उन्होंने बोला है कि आप मेरा contact नंबर या पार्लर का डिटेल जो है वो आप दे सकते हो। तो मैं उनका contact नंबर आज की वीडियो में जो है या आज की वीडियो में मैं कमेंट बॉक्स में मैं आप लोगों को उनका contact नंबर और जो है वो पार्लर का नाम जो है वो मेंशन कर दूँगी। आ, कल के वीडियो में मैं इतने कमेंट्स का टाइम से रिप्लाई नहीं कर पाई थी क्योंकि मैं कल थोड़ा सा कहीं जो है वो बिज़ी थी, यानी कल जो है वेडनेसडे के दिन मैं थोड़ा सा जो है वो बिज़ी थी। और इस वक्त शाम का टाइम हो गया है, अब डायरेक्ट शाम को मिल रही हूँ, ये करीबन जो है पाँच सवा पाँच के आसपास का टाइम जो है वो होने वाला है। और मैं नहा के बाकल मैंने बाल धोए थे ना, तो खाली बालों में मेहंदी लगा लगाने के बाद जब हेयर वॉश करते तो शैम्पू साथ साथ नहीं करते हैं, तो मैंने खाली हेयर वॉश हल्के पानी से ही किया था और अब जो है हेयर वॉश मैंने शैम्पू लगा के जो है वो कर लिया है।
हेलो जी, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से वेलकम आपके अपने चैनल में। शाम का टाइम हो गया, सवा पाँच हो गए और हम हो गए हैं लेट। और हेयर वॉश किया, मैं नहाई हूँ अभी। और हिमांक चलें, चलो अपनी नोटबुक पकड़, चल चलते हैं। और वरुण अभी सो रहा है, वरुण आज ट्यूशन नहीं गया, वरुण भी सो गया, मैं भी सो गई। और ऐसा ही जो है फिर वो गया ही नहीं ट्यूशन, आज हम लेट है। और अगर मैं इसकी बात, इसका रिव्यू अगर मैं दूँ ना मेहंदी का, भाई बहुत उठ गया, सवा पाँच हो गए। हाँ कोई बात नहीं, ट्यूशन की छुट्टी हो गई तो क्या बात होगी। तो ये देखो मेहंदी का रिव्यू भाई, बहुत ज़बरदस्त मेहंदी एकदम। एक बार बाल सूख जाए ना, असली रिजल्ट आपको तभी पता चलेगा। आजा आजा, लेट हो गई मांग के, बारिश भी आने वाली है, मौसम बारिश का और हवा और आंधी का जो है वो रखा है। तो एक बार बाल सूख जाएंगे ना रात को, एक बार फिर से मैं आपको दिखाऊंगी। कलर बहुत अच्छा आया, बरगंडी एकदम, जैसे पार्लर में हम वो कराते हैं ना, किस हाईलाइट या फिर कोई कलर वगैरह कराते हैं ना, तो सेम वैसा ही कलर जो है साठ रुपए की मेहंदी में जो आया है। इस साठ रुपये ने मेरे हज़ारों रुपये जो है वो बचा दिए हैं। अदरवाइज़ इस बार मैंने कुछ स्ट्रेटनिंग थेरेपी या स्मूथनिंग टेरा स्मूथ कुछ सोच रही थी मैं कराने का, लेकिन अब नहीं सोच रही हूँ मैं। तो अभी चलते हैं और आने के बाद बात करूँगी, फिर मैं लेट हो गई हूँ।
और इस वक्त जो है अभी मैं आपको मिल रही हूँ शाम को, और आपको अंधेरा जो है बाहर दिखाई दे रहा होगा। तो मैं लेट आई थी, मैं कहीं चली गई थी किसी काम से, और जो है फिर कुछ बारिश वगैरह हो रही थी। मंगलवार के दिन भी बारिश हुई थी, आंधी वगैरह बहुत तेज आई थी, जिसकी वजह से, क्योंकि आंधी मौसम चेंज हो जाता है ना, तो उसकी वजह से क्या होता है कि अंधेरा जो है वो बहुत जल्दी हो जाता है। तो यहाँ पर जो है थोड़े बहुत मैंने तड़का खिचड़ी मैं बनाऊँगी, सब्ज़ी वगैरह आज कुछ भी नहीं बनने वाली है। तो खिचड़ी के लिए मैंने तब तक कुकर चढ़ा दिया सिम गैस पे। जैसे ही कुकर गर्म होगा उसमें मैं अपना जो है तड़का लगा दूंगी। तब तक इसी बीच जो है मैंने अपने बर्तन भी जो है वो लगा दिए हैं। यहाँ पर ये देखिए घी हमारा गर्म हो गया था। जैसे घी गर्म हुआ तो मैंने इसमें ज़ीरा डाल दिया और साथ साथ में ज़ीरा भी तड़क गया, क्योंकि घी जो है बहुत अच्छे से गर्म हो गया था। तब मैं डालूँगी खाली हल्दी और नमक। वेजिटेबल खिचड़ी नहीं बना रही हूँ, सिंपल वाली जो है वो बना रही हूँ। वेजिटेबल्स में क्या होता है, इसके साथ अगर आपके पास कोई सब्जियाँ हैं तो वो सब्जियाँ आप इसमें जो है वो ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पर जो है जितना मैंने चावल और दाल जितनी मैंने ली थी उसका दुगना पानी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और अभी मैं लगा रही हूँ किचन में पोछा, क्योंकि बहुत ही, क्योंकि बच्चों ने यहाँ पे पानी गिरा दिया था। और पानी के में क्या होता है, अगर पैड वगैरह चप्पलों की लगती है ना तो जो है फर्श बहुत ज़्यादा काला काला गंदा हो जाता है। और कमेंट भी आया था, आप घर के अंदर जो है चप्पल पहन के क्यों घूमती हो, आप बाहर चप्पल नहीं निकालते हो क्या? तो जी हरियाणा में ऐसे दूसरे स्टेट का मैं नहीं कह सकती, दूसरे स्टेट तो क्या दूसरे घर का भी हम किसी का कुछ ठेका नहीं ले सकते हैं। हमारे हरियाणा में ऐसा ही होता है भाई, चप्पल पहन के किचन में चले जाते हैं, चप्पल पहन के ही सारे घर में घूमते हैं। हाँ बस एक बार जब पोछा लगता है ना घर में तो उस टाइम पे तो सब चप्पल निकाल लेते हैं औरत के डर से कि लो भाई अभी पोछा लगा है, अगर चप्पल के साथ अंदर गए ना तो चप्पल ही पड़ेंगे फिर तुम लोगों को।
बस इसीलिए। अच्छा, एक चीज़, एक कमेंट और आया था कि दी आप जो है, मैं शॉर्ट्स वीडियो जो मैं डालती हूँ तो वो पल्ला क्यों रखती हूँ, उस पर घूंघट क्यों रखती हूँ। तो ऐसे ही वीडियो बनाने का सबका अपना वो होता है। और बहुत बार क्या होता है, हिमांक की जो बुआ है, आ, उन उनकी मतलब बुआ, हिमांक की जो बुआ, उनकी ननद का घर मेरे घर के सामने बन रहा है ना, तो उनके यहाँ से कोई ना कोई बड़ा बुज़ुर्ग आ जाता है और टाइमिंग ऐसी ही बनती है वीडियो वगैरह बनाने की। तो वरुण के हाथ में फ़ोन होता है तो वो किसी भी टाइम वीडियो बना देता है। और जब कोई बड़ा बुज़ुर्ग उनके यहाँ से आता है तो मैं मुझे तो जो है वो पल्ला घूंघट जो है वो करना ही होता है, तो इसीलिए जो है वो घूंघट में वीडियोज़ होती है। अच्छा, एक कमेंट ये भी आया था, दिया पहले तो सिर पर चुन्नी लेती थी, दुपट्टा रैप करके रखती थी, क्या अब नहीं करती हूँ? तो जी ऐसी कोई बात नहीं है, इस बार गर्मी गर्मी वाली गर्मी लग नहीं रही है। पिछली बार जेठ के महीने में कितनी ज़बरदस्त गर्मी थी, बर्दाश्त से बाहर थी भाई, इतनी गर्मी थी। लेकिन इस बार जेठ के महीने में सावन वाली ठंडक जो है वो मिल रही है। इतनी बारिश जो है वो सावन में आती है, जेठ में कभी नहीं। और इस बार तो जो है फरवरी से ही जो है मौसम का कोई भी अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता है, तो इसीलिए मैंने ले लेती हूँ, अब भी लेती हूँ, लेकिन कम ले पाती हूँ क्योंकि ठंडा मौसम हो जाता है, पसीने नहीं आते हैं, पसीने नहीं आते तो लपेटने की चुन्नी ज़रूरत नहीं पड़ती है। यहाँ पर जो खिचड़ी भी बन गई थी, मैंने घी भी बना दिया था, मक्खन भी जो है वो मैंने बना दिया था और मक्खन को जो है वो घी बनने के लिए मैंने गैस पर जो है वो रख दिया है। खाना वगैरह हमारा हो गया, सब बच्चों सबने खाना खा लिया है। बस अभी लास्ट में थोड़े बहुत बर्तन है ये साफ़ करूँगी और साथ साथ में जो है मैंने बर्तन खाली किए हैं अभी वो बर्तन भी साफ़ कर दूँगी। मतलब जो अभी जिसमें घी वगैरह बनाया वो कढ़ाई, वो बर्तन जो है वो साफ़ कर दूँगी। टोटली सारा काम ख़त्म करके जब आप सुबह किचन में घुसते हो ना तो उसकी फ़ील ही एकदम अलग होती है, अच्छा लगता है कि आ, मतलब एकदम साफ़ सुथरी किचन होती है, काम करने में मज़ा आता है, हाथ जल्दी जल्दी काम करते हैं, पॉजिटिविटी आती है। और सुबह आपको गंदा किचन मिले ना, रात को गंदा ऐसे ही छोड़ देते हो तो सुबह उठते सबसे पहले माथा ठणक जाता है, काम करने का बिल्कुल भी जो है वो मन नहीं करता है। और मतलब पूरा टोटल सफाई करके हम सोते हैं, पूरी किचन की क्लीनिंग करके सोते हैं, सारे बर्तन वगैरह साफ़ करके सोते हैं, हर जगह को उसकी प्रॉपर जगह पे चीज़ को लगा के हम रखते हैं, तो उसका तो मज़ा ही एकदम अलग होता है। तो यहाँ पर ये देखिए सारे बर्तन वगैरह साफ़ हो गए हैं, लास्ट में रहता बस वरुण के लिए दूध गर्म करना। अभी वरुण के लिए दूध गर्म करूँगी, काउंटर टॉप को मैं साफ़ करूँगी और उसके बाद जो है फिर काउंटर टॉप साफ़ करने के बाद मैं चली जाऊँगी नहाने के लिए, क्योंकि बस ऐसे इच्छा हो रही थी, मौसम तो ठंडा है लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत जो है वो इच्छा हो रही थी कि मैं जो है वो नहा लूँ, तो बस इसीलिए। और वरुण का दूध गर्म होने के लिए मैंने रख दिया है। और अभी के जो है साथ साथ में एक दो बर्तन और, जैसे दूध का जग खाली हुआ, एक दो बर्तन और निकल आए। और जब हम बर्तन साफ़ करते नहीं लगते हैं ना, जैसे हम कपड़े धोते हैं वैसे ही बर्तन साफ़ करने लगते हैं ना, तो एक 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 करके इतने सारे बर्तन निकल आते, थोड़े से दिखते लेकिन बर्तन बहुत ज़्यादा जो है वो हो जाते हैं। बस अभी जो है ये सारा काम हो गया ख़त्म। और ये काम ख़त्म करके सिंक को भी अच्छे से क्लीन करके रखती हूँ ताकि इसमें कोई कॉकरोच ना आए, कोई किसी तरह का कीटाणु जो है वो ना पनपे। और ये घी भी गर्म हो गया था तो इस घी को मैं छान दूँगी। व्लॉग का एंड करूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। फर्स्ट टाइम विजिट करा है लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना।